हेलो दोस्तों, welcome back YouTube channel guys. आज हम देखने वाले हैं सीआरपीसी के Most Important MCQ Question आज हम सोल्व करने वाले हैं। यहाँ पर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो, for grant pardon under section 306, ठीक है। यहाँ पे सेक्शन 306 के अंदर जो है ग्रांट पार्डन, किसको ग्रांट पार्डन दी जाएगी, मतलब कि पार्डन जब दी जाती है, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, उस समय जो है इसका आंसर सी हो जाएगा, the person getting pardon need not be in police custody, ठीक है। जब पर्सन को जब पार्डन दे दी जाती है, जब उसको सजा म-, कम कर दी जाती है, माफ की जाती है, उस समय उसको पुलिस कस्टडी में रखने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, सी इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेक्शन 311 ऑफ सीआरपीसी। यहाँ पे सेक्शन 311 ऑफ सीआरपीसी क्या कहता है कि does not include accused as a witness, ठीक है। यहाँ पर जो है सेक्शन 311 ऑफ सीआरपीसी कहता है कि does not include as accused as a witness, accused को एक विटनेस के रूप में नहीं माना गया है। यहाँ पर जो है इसका 311 सेक्शन है। अब आत-, बात की जाती है एन ऑर्डर अंडर सेक्शन 319। देखो 319, ये जो इतने भी जो मैं आपको सीआरपीसी के जो एमसीक्यू क्वेश्चन करा रहा हूँ, जो ये, ये जितने भी जो है आपको सेक्शन दिख रहे हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट सेक्शन है ये आपके जो aibe19 में आने वाले हैं, ठीक है। aibe19 और आपके जो है आरजेएस जो भी जुडिशरी के एग्जाम है उन सभी में आपके एग्जाम में आने वाले हैं। यहाँ पर जो बात करते हैं कि सेक्शन 319 में क्या ऑर्डर क्या है, देखो इसका आंसर बी है, can not be passed unless, unless at least one. Okay, तो इसका आंसर ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंपाउंडिंग एंड ऑफेंस। देखो कंपाउंडिंग एंड ऑफेंस के बारे में बात की गई है। कंपाउंडिंग तो आपको पता ही होगा, कोई भी ऑफेंस होता है उसकी स-, रजाबंदी की जाती है, समझौता कर लिया जाता है, केस को वापस लिया जाता है। तो 320 जो है सीआरपीसी के अंदर कंपाउंडिंग एंड ऑफेंस है। इसमें बात की गई है कि कोई भी can any be done after obtaining the permission from court, court से परमिशन लेके भी आप कर सकते हो, कंप्लेनेंट खुद भी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर डी हो जाएगा, नो नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं है, none of these. Okay, next question है dash can proceed under section 340। CrPC के 340 जब हम पढ़ते हैं उसमें जो है hold a preliminary inquiry, preliminary inquiry जो होल्ड की जाती है वो किसके द्वारा की जाती है, वो जो सिविल कोर्ट के द्वारा, रिवेन्यू कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट, तीनों कोर्ट के द्वारा जो है आप जो है यहाँ पे प्रिलिमिनरी इंक्वायरी को होल्ड की, किया जा सकता है। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं question number 6, under section 340 of CrPC, 340 of CrPC के अंदर जो मूव सुओ मोटो, ओके, जो कोई भी जो है सुओ मोटो में जो है यहाँ पर जो कोर्ट सुओ मोटो कर सकती है can, okay, और यहाँ पर जो नॉट सुओ मोटो ये नहीं होगा, ठीक है। इसका आंसर ये भी हो सकता है move, uh, on the application made of a stranger, किसी भी स्ट्रेंजर के द्वारा, या move on the application made by one of the party. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक one three and four, one three and four क्या है, डी, इसका आंसर डी हो जाएगा। ओके, तो अब हम आगे देखते हैं आगे क्या, कौन सा क्वेश्चन है।
आगे है most important question, if if a जज dies after writing his judgment but before delivering it, इसका मतलब क्या है, कोई किसी भी जज की डेथ हो जाती है जजमेंट लिख, लिख, लिखने के बाद, मगर उसकी डिलीवरी अभी दी नहीं है, बोला नहीं है, तो उसको क्या समझा जाएगा, उसको ओपिनियन समझा जाएगा। The judgment will be considered merely as an opinion. Okay, C इसका आंसर है। अब यहाँ पे बात की जजमेंट क्या है, देखो इनमें से आप पढ़ोगे तो जजमेंट में जो है यहाँ पे ए इसका आंसर है, should not contain the name of the victim in case of sexual offence. देखो कोई भी विक्टिम हो, कोई भी लड़की हो, उसका कभी भी नाम नहीं आता है, कोई भी सेक्सुअल जो भी ऑफेंस होता है या कोई भी जो है आ, की जाती है, ठीक है, उसकी लड़की की तरफ से कोई कंप्लेंट की जाती है, एफआईआर करवाई जाती है, तो कोई भी कहीं पे भी नाम नहीं आएगा, जजमेंट में भी नाम नहीं आएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, next question, the maximum possibility compensation awarded under section 357 of CrPC. CrPC की जो है धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ सत्तावन के अंदर जो है यहाँ पर कंपनसेशन की बात की गई है, मगर जो है इसमें डिपेंड्स ऑन डिस्क्रिशन ऑफ जज, जज के डिस्क्रिशन पर ही जो है बात की जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 10, if, if the accused is convicted in a criminal case for an offence under, under the statute which does not provide for payment of compensation, अगर पेमेंट कंपनसेशन नहीं दे पा रहा है, ठीक है, उसको कन्विक्ट, कन्विक्ट भी कर दिया गया है, तो इसमें क्या है, इसमें जो सब्सिक्वेंट सूट आपको अलग से डालना पड़ेगा, एक सूट डालना पड़ेगा अलग से, इसका आंसर सी हो जाएगा। देखो the court can award compensation under section 357 of CrPC but award will be taken into account in subsequent civil suit. Okay, civil suit डालना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash, okay, dash, dash of C R, uh, CrPC compensation payable victim. Okay, तीन सौ चौवन A will be addition of the compensation payable under section तीन सौ छब्बीस ए, तीन सौ छिहत्तर डी, ठीक है, ऑफ आईपीसी। आईपीसी के अंदर जो है तीन सौ छब्बीस ए और तीन सौ छिहत्तर डी, ठीक है, इनका जो कंपनसेशन है वो जो है आपको तीन सौ सत्तावन बी के अंडर मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following section of the CrPC regarding of treatment of victim of sexual crime, ठीक है, ट्रीटमेंट, ठीक है, सेक्सुअल क्राइम की जो ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट ऑफ विक्टिम, ये तीन सौ सत्तावन का सी होगा, ध्यान रखना है इसका आंसर। ओके, तीन सौ सत्तावन का सी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, an appeal, an appeal against the judgment of acquittal under section तीन सौ अठहत्तर ऑफ सीआरपीसी, ठीक है, 378 जो सीआरपीसी के अंदर जो अपील की जाती है, ठीक है, वो अपील क्या क्या हो सकता है, can only be filed by public prosecutor. देखो कोई भी अपील जो की जाती है ना जजमेंट की, वो पीपी के द्वारा की जाती है। मगर एक चीज मैं एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, जब पीपी अपील करता है तो उसके जो है अपील के लिए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होता है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मतलब कि स्टेट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो है ऑर्डर देता है पीपी को कि वो जाके वहाँ पर अपील करे। तो यह ये ध्यान रखना है, यहाँ पे आप एक बार पढ़ना है इसको अच्छे से, इसमें रीड करना है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का भी नाम आएगा, ठीक है, यहाँ पर क्योंकि स्टेट की तरफ से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे सेक्शन 401 ऑफ सीआरपीसी के बारे में क्या बात की गई है, ठीक है, इसका आंसर बी है। तो सेकंड एंड फोर्थ देख लो एक बार। Allow the court to pardon to convict, ठीक है, कोर्ट कन्विक्ट जो है पार्डन कर सकती है, सजा को माफ कर सकती है। वो सिर्फ कौन कर सकती है, वो applicable of high court, high court कर सकती है, ठीक है, हाई कोर्ट कर सकती है। और 304 एक और क्या बोल रहा है, 304 एक यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोल रहा है कि the court can interfere even after the expiry of the sentence, sentence के एक्सपायरी होने के बाद भी कैन इंटरफियर कर सकती है कोर्ट। ओके, बी इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 401 सेक्शन जो है 401 Most Important Question है, मोस्ट इंपोर्टेंट सेक्शन है। C, a party who is incompetent of court can not be heard, ठीक है, यहाँ पे जो है इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question dash, dash the CrPC power of arrest, magistrate arrest, magistrate जो है अरेस्ट कर सकता है, ठीक है, मजिस्ट्रेट। अब देखो अरेस्ट जो है 41, 42, 43 और 44 सीआरपीसी में कर सकते हैं। 41 के अंदर जो अरेस्ट किया जाता है, अगर कोई व्यक्ति जो है पुलिस जो है विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती है, वो भी कॉग्निजेबल ऑफेंस में, ठीक है, विदाउट वारंट कर सकती है, ध्यान रखना है। और 42 में कोई व्यक्ति अगर किसी पुलिस को नेम और एड्रेस नहीं बताता उसमें अरेस्ट कर सकती है। 43 में कोई भी प्राइवेट पर्सन अरेस्ट कर सकता है, कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस करता है तो। 44 में मजिस्ट्रेट भी अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो 44 इसका आंसर है, बी इसका आंसर हो जाएगा सीआरपीसी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर सीआरपीसी के अंदर बात की गई है कि अलाउ पर्सन मेकिंग अरेस्ट, किसी व्यक्ति को अगर अरेस्ट कर लिया है तो उसके पास कोई वेपन मिलता है तो उसको पुलिस जो है सीज कर सकती है, उसको वेपन ले सकती है। वो कौन से सेक्शन में है? सेक्शन 52 के अंदर, ठीक है, section 52। Okay, next question section 321, ये सब जो है आपको कंपाउंडेबल जो है ऑफेंस की बात की गई है, कौन से कंपाउंडेबल है, ये कौन से आईपीसी से रिलेटेड है, ये आपको खुद से तैयारी करनी है, ठीक है। 20 का आंसर है, देख लो 421, ठीक है, फ्रॉडुलेंट रिमूवल और कंसीलमेंट ऑफ प्रॉपर्टी, इसका जो है आईपीसी कौन सी है, 421। ओके, तो इस तरीके से जो है हमारे क्वेश्चन होते हैं। ओके, यहाँ पर देखो ये भी जो है कंपाउंड, यहाँ पर कंपनसेशन की बात की गई है। कोई भी ऑर्डर जो है कोर्ट का कंपनसेशन जो कोर्ट कंपनसेशन के लिए आ, कौन से सेक्शन में बात की जाएगी कंपनसेशन के लिए, ठीक है, सेक्शन तीन सौ सत्तावन, ठीक है, सेक्शन 357 के अंदर कंपनसेशन की बात की गई है इंक्लूडिंग। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है। ओके, इस तरीके से क्वेश्चन हमने करे हैं। ओके, अब देखो यहाँ पे विच बेल, यहाँ पे बेल वाला क्वेश्चन है। बेल कौन से थ्री थ्री तीन सौ छत्तीस में बेल ली जा सकती है। देखो बेल तीन सौ छत्तीस में, तीन सौ सैंतीस में, तीन सौ अड़तीस में और तीन सौ उनतालीस में, तीन चारों में बेल ली जाती है। मगर तीन सौ छत्तीस में बेलेबल ऑफेंस में, तीन सौ सैंतीस में नॉन बेलेबल, मगर मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट जो है तीन सौ सैंतीस में बेल देते हैं, ठीक है। तीन सौ अड़तीस में जो है आपके पास जो है ये तीन सौ अड़तीस में आप जो है सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट से ले सकते हैं, इसको इसमें एंटिसिपेटरी बेल ले सकते हैं, और तीन सौ उनतालीस में आप जो है हाई कोर्ट से बेल ले सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर जो चार प्रकार की बेल दी गई है, है ना, तो आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से है तीन सौ सत्तावन ए कंपनसेशन, विक्टिम को कंपनसेशन स्कीम है तीन सौ सत्तावन ए, ठीक है, तीन सौ सत्तावन विक्टिम कंपनसेशन स्कीम, मगर ये डिस्क्रिप्शन ऑफ मैजिस्ट्रेट के ऊपर डिपेंड है कितना आपको कंपनसेशन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी, तीन सौ बीस of CrPC fraudulent removal concealment of property, तीन सौ चार सौ चौबीस आईपीसी, ठीक है, आईपीसी है तीन सौ बीस में जो है आईपीसी के साथ रिलेट करना है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। इस तरीके से जो है आपको अच्छे से मैं पीडीएफ सेंड कर दूंगा। अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और हमारे इंस्टाग्राम को आप हमें फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।